तो नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करें। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग को पता होगा कि हर बार बोर्ड परीक्षा में रासायनिक समीकरण संतुलित करने के लिए दिया ही जाता है, जो कि बच्चे को समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, कठिन हो जाता है। लेकिन आज के बाद इस वीडियो को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बता रहा हूँ कि आज के बाद आप लोग का समस्या कठिनाई दूर हो जाएगा। जैसा कि आप लोग को पता है, ये चीज़ ना पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो मेरे भाई आप दी आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखते हो तो पाँच मार्क्स आपका होगा, कोई नहीं काट सकता है। तो चलिए हम लोग आसान तरीका, आसान भाषा में इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये फ्रेंड्स, अब हम लोग देख लेते हैं पहला इक्वेशन। पहला इक्वेशन को अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। पहला इक्वेशन में दे रखा है hydrogen plus oxygen, hydrogen oxide यहाँ पे दे रखा है। तो बिल्कुल इसको अच्छी तरह से समझिए। यहाँ पे जो हम लोग मैथ की भाषा में पहले आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मतलब ये रहा मेरे भाई कि इधर साइड जो दे रखा है इसको आप समझिए एल एच एस, ठीक है, और इधर वाले जो दे रखा है इधर वाले को आप लोग समझिए आर एच एस, ठीक है, बिल्कुल क्लियर हो गया। तो एल एच एस बराबर यदि आर एच एस हो जाएगा तो मतलब है कि ये समीकरण जो है संतुलित हो जाएगा, प्रूव्ड हो जाएगा, मतलब बराबर हो जाएगा। संतुलित करने का मतलब ये होता है कि इधर जितने एलिमेंट्स है और इधर जितने एलिमेंट्स है दोनों इक्वल करना है, बराबर करना है, तो रासायनिक समीकरण जो है संतुलित हो जाएगा। तो देख लो इधर कैसे संतुलित किया जाता है, एक जो मैं आपको पूरा अच्छी तरह समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। देख लो इधर जो देखो हाइड्रोजन दे रखा है, सबसे पहले इधर हाइड्रोजन लिखो, हाइड्रोजन की संख्या दो, दो दे रखा है, दो लिखो, इसको अलग घर में लिख दो क्योंकि ये अलग है। फिर इधर ही साइड देखो ऑक्सीजन दे रखा है, ऑक्सीजन की संख्या दो दे रखा है, ये भी अपना अलग घर बनाया है। लेकिन इधर जो है अपना समूह इसका जो है एक ही समूह में हाइड्रोजन की संख्या दो दे रखा है और ऑक्सीजन की संख्या एक दे रखा है, वी एच टू है, तो मतलब ये जो है सिर्फ हाइड्रोजन की संख्या बता रहा है कि दो है, ठीक है, ऑक्सीजन की संख्या नहीं बताया जा रहा है। यदि यहाँ पे ये दो रहता तो ये पूरे का बताता है, ठीक है, क्लियर हो गया। आइए अब हम इसको संतुलित करते हैं। कैसे, इधर देखिए हाइड्रोजन की संख्या दो, इधर भी हाइड्रोजन की संख्या दो, क्लियर है। यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या देखने जाएंगे तो ऑक्सीजन की संख्या हो जाती है दो, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या है एक, तो ऐसे में क्या करना, आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे सबका कैरेक्टर गड़बड़ हो जाएगा, मतलब ये भी कहेगा हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन से गुना करेंगे एक ही घर में ना है। कहने का मतलब मेरे भाई यदि आप किसी घर में जाते हो तो उनके मम्मी पापा दादा दादी भाई बहन सब के लिए मिठाई लेके जाओगे, ऐसा नहीं कि जिसके साथ रिलेशन उसी के साथ तो नहीं लेके जाओगे ना, इसलिए यहाँ पे सभी को मल्टीप्लाई करना होगा। तो हाइड्रोजन की संख्या ऐसे में क्या हो जाता है चार, और ऑक्सीजन की संख्या हो गया दो, मतलब एक को बनाने में एक गड़बड़ हो गया, तो कोई दिक्कत नहीं। तो हमने यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या देखते हैं तो चार, तो यहाँ पे भी दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये वाले समूह में हाइड्रोजन की संख्या में से में हो गया यहाँ पे चार। यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या क्या हो गया, चार हो गया। अब मिला के देखो, इधर देखो हाइड्रोजन की संख्या चार और इधर भी देखो हाइड्रोजन की संख्या चार, ऑक्सीजन की संख्या दो और इधर भी देखो ऑक्सीजन की संख्या दो। हमने मल्टीप्लाई कहाँ किया देख लो सबसे पहले, तो यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे लिखेंगे दो, इस समूह वाले में किए थे। और कहाँ पे किए मल्टीप्लाई, तो इस वाले समूह में यहाँ पे दो लगाएंगे। तो इस तरह से जो है इधर भी हाइड्रोजन की संख्या चार हो गया और इधर भी हाइड्रोजन की संख्या चार, ऑक्सीजन की संख्या इधर दो और इधर भी ऑक्सीजन की संख्या दो। तो ये क्लियर हो गया। आइए अगला जो हमारे पास दे रखा है इक्वेशन उसको हम लोग सॉल्व करते हैं सेम उसी मेथड से। क्या लिखना है हमको, सबसे पहले बच्चा एल एच एस लिखना है, एल एच एस, और इधर क्या लिखना है, आर एच एस लिखना है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग एग्जाम हॉल में भी कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे छोटे छोटे लेके चलेंगे, ठीक है, उसके बाद बड़े बड़े समीकरण को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे एन, एन का संख्या क्या दे रखा है, दो, इसका अपना अलग घर है जी, बिल्कुल अलग घर है। ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पे देख लो, ऑक्सीजन की भी संख्या दे रखा है दो, लेकिन इधर वाले जो है, इधर में जो है एक ही ग्रुप में दे रखा है, मतलब एन के संख्या भी एक और ऑक्सीजन की संख्या भी एक, कुछ नहीं तो मतलब एक होता है, ठीक है। क्लियर हो रहा है, आइए देख लेते हैं। तो इधर जो है एक है और इधर दोनों का संख्या दो है, इधर एक है और इधर दोनों का संख्या दो दो है। तो यहाँ ऐसा करते हैं, इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाता है, एन का भी संख्या हो जाएगा दो और ऑक्सीजन की भी संख्या हो जाएगा दो। तो यहाँ पे नाइट्रोजन की संख्या देखेंगे दो, तो इधर भी नाइट्रोजन की संख्या दो और ऑक्सीजन की भी संख्या दो, इधर भी ऑक्सीजन की संख्या दो। तो हमको कहाँ दो लिखना होगा, तो यहाँ लिखना होगा, इस वाले समूह में मल्टीप्लाई किए। तो ये रासायनिक समीकरण जो है संतुलित हो गया, दोनों तरफ एलिमेंट की संख्या जो है बराबर हो गया। अब दो छोटा छोटा समझा दिए, अब आइए बड़ा बड़ा समझाते हैं। बड़ा बड़ा में क्या है देख लिया जाए। यहाँ पे ये बहुत बड़ा दे रखा है, इसको अच्छी तरह समझिए, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले जो काम करना math वाला काम कर लेते हैं। एल एच एस एक साइड लिख लेना है और एक साइड आर एच एस लिख लेना, दोनों बराबर कर लेना, बस समझ में आ जाएगा। आइए देख लेते हैं। एफ ई लोहा, एफ ई लोहा, लोहा की संख्या क्या दे रखा है, दो दे रखा है, और साथ ही यहाँ पे ऑक्सीजन का संख्या इनपुट किया है तीन। तो ये जो है एक ही समूह में है, मतलब मेरे भाई एक समूह में एक घर में, इसको बंद कर दिए। अब एल्युमिनियम दे रखा है ए एल, तो ए एल की संख्या क्या है, एल की संख्या एक ही है ना, कुछ नहीं है, एक है, कुछ नहीं तो एक, ठीक है। इधर आ जाओ, इधर भी कर लो पहले इस तरह से। एफ ई अकेला छोड़ दिया एफ की को यहाँ पे, अब बाकी सब जो है इधर आ गया है। ए एल, ए एल संख्या, एल्युमिनियम की संख्या दो और ऑक्सीजन की संख्या साथ ही यहाँ पे तीन दे रखा है। क्लियर हो गया, घर बना लिए, बन गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं, ये चीज़ कर लिए आपसे बन गया, दिक्कत नहीं होगा। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे देखा जाए एफ ई की संख्या दो और यहाँ पे एक है। सबसे पहले इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एफ ई की संख्या बराबर होके दो निकल गया।
अब देख लेते हैं अगला, ऑक्सीजन की संख्या देखो बाबू तीन, यहाँ पर ऑक्सीजन की संख्या तीन, और इस क्रम में यहाँ पे एल्युमिनियम की संख्या देखा जाए तो एक, इधर एल्युमिनियम की संख्या दो, तो ऐसे में हम क्या करते हैं यहाँ पे एल्युमिनियम की संख्या में दो से गुना कर देते हैं, तो अब यहाँ पे आ गया दो। अब देखते हैं एक बार और मिला के कहीं कोई गलती तो नहीं हुआ है। एफ ही लोहा की संख्या इधर साइड में एल एच एस में दो और इधर भी ऑक्सीजन सॉरी लोहा की संख्या दो पूरा दिया एफ ई का, ठीक है, क्लियर हो गया। ऑक्सीजन की संख्या इधर भी तीन और ऑक्सीजन की संख्या इधर भी तीन, क्लियर है ना। आइए एल्युमिनियम की संख्या इधर भी दो तो इधर भी एल्युमिनियम की संख्या दो, तो सब तो हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ। तब बताते हैं आपको कहाँ पे क्या करना है। देखिए सबसे पहले इस साइड में देखिए कहाँ पे मल्टीप्लाई किए हैं, ए एल में मल्टीप्लाई किए हैं इस साइड से ना सब में, तो यहाँ पे ए एल में इधर से मल्टीप्लाई कर दिए। आइए अगला देख लेते हैं, इधर साइड में जो है यहाँ पे मल्टीप्लाई किए हैं एफ ई वाले समूह में, तो यहाँ पे लिख दिए, और किसी में नहीं किए हैं ना, तो नहीं किए हैं तो नहीं किए हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो मतलब तीसरा जो इक्वेशन है ये मेरा सॉल्व हो गया, ये समीकरण संतुलित हो गया। आइए अगला देख लेते हैं। अगला जो हमारे पास है चौथे नंबर, चौथे नंबर को भी हम लोग उसी तरह से सॉल्व करते हैं, ठीक है, बिल्कुल उसी तरह से आप लोग को याद रहना है कैसे कैसे सॉल्व कर रहे हैं। देख लीजिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिखते चल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लिया साइड हम लोग क्या करते हैं एल एच एस लिख लेते हैं और एक साइड हम लोग आर एच एस लिख लेते हैं। बिल्कुल इसी तरह से आप लोग को बोर्ड एग्जाम में भी ध्यान देके बनाना है। चलिए ठीक है, देख लेते हैं एक समूह में क्या दे रखा है। यहाँ पे देखा जाए एन ए सोडियम एक ही समूह में दे रखा है तथा एस भी एक ही समूह में है, इसकी भी संख्या एक है। और यहाँ पे देखा जाए ऑक्सीजन की भी संख्या, ऑक्सीजन की संख्या चार दे रखा है और यहाँ पे सोडियम की, सॉरी सोडियम की संख्या दो दे रखा है। थोड़ा सा मिस होता है, गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। आगे आते जी, यहाँ पे ये वाला समूह को देख लिया जाए। ये वाला समूह में देखिए बी ए बेरिलियम की संख्या एक, सी एल क्लोरीन की संख्या दो दे रखा है, बस इतना सा है। इधर देख लीजिए सेम उसी प्रकार से एक समूह में कितना है, बी ए बेरिलियम की संख्या एक, एस का संख्या एक तथा ऑक्सीजन की संख्या चार इधर दे रखा है। फिर इधर आ जाइए सोडियम एन ए, सोडियम की संख्या एक और क्लोरीन की संख्या एक दे रखा है ना, सेम उसी प्रकार से। चलिए मिलाते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान देने वाली योग्य बात है, यहाँ पे समझ लीजिएगा। एन ए यहाँ पे देख लीजिए सोडियम एन ए की संख्या इधर दो, लेकिन इधर देखेंगे सोडियम की संख्या एक दे रखा है, तो बिल्कुल यहाँ पे हम लोग को दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाता है, सोडियम की संख्या दो और साथ ही क्लोरीन की संख्या भी दो। क्लियर हो गया। आगे अब मिलाते चलिए, एस की संख्या इधर एक है और इधर भी एस की संख्या एक ही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं, इधर कहीं और एस नहीं लिखा हुआ, नहीं लिखा हुआ। ऑक्सीजन की संख्या चार, ऑक्सीजन की संख्या चार, इधर देख लीजिए ऑक्सीजन की संख्या एक जगह चार ही दे रखा है। क्लियर। अब यहाँ पे बेरिलियम बी ए का संख्या यहाँ पे एक और यहाँ पे भी एक, यहाँ पे सी एल की संख्या दो और इधर भी मिल गया सी एल की संख्या दो। मतलब इतने बड़े बड़े इक्वेशन में सिर्फ हमको यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करेंगे, पूरा रासायनिक समीकरण संतुलित हो जाएगा। बड़ा से डर लगता है बच्चे को, देखो कितना शॉर्ट तरीका से बन गया। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ सिर्फ दो दे देंगे तो ये रासायनिक समीकरण, सॉरी ये वाला यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं, गलती हो गया, यहाँ पे दे देंगे, ठीक है, यहाँ पे देंगे तो ये रासायनिक समीकरण संतुलित हो जाएगा। चलिए अगला भी हम लोग इसी तरह से देख लेते हैं। अगला यहाँ पे दे रखा है, अगला जो यहाँ पे दे रखा है, फिर उसी तरह से हम लोग को एल एच एस और इधर आर एच एस लिख लेना। भाई एक सेकंड का टाइम लगेगा, लिख लेना। और यहाँ देखो एफ ई की संख्या एक, ये अलग घर है, और हाइड्रोजन की संख्या एक, एक ही समूह में है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, सॉरी हाइड्रोजन की संख्या दो ना, दो, और ऑक्सीजन की संख्या एक। आ जाइए इधर, इधर आ जाइए, इधर देखिए एफ ई की संख्या तीन और ऑक्सीजन की संख्या चार, एक ही समूह के तत्व है, एक ही समूह में रख दिए, मतलब यहाँ पे एक समूह के हैं, ऐसा मतलब बाहर में भी समूह के तत्व नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है, हाइड्रोजन की संख्या ये अलग घर में हाइड्रोजन बसा है, दो है। चलिए आइए मिला लेते हैं, सब ठीक ठाक लिखा गया होगा तो सही बन जाएगा। यहाँ पे है एफ ई की संख्या एक, लेकिन यहाँ पे है तीन, तो मिस हो रहा है यहाँ पे, यहाँ तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहाँ पे एफ ई की संख्या क्या हो गया, तीन हो गया, क्लियर जी सर क्लियर। हाइड्रोजन की संख्या दो, इधर भी हाइड्रोजन की संख्या दो, क्लियर है। ऑक्सीजन की संख्या एक और ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पे चार, बिल्कुल गड़बड़ कर रहा है। यहाँ पे हम लोग को क्या करना होगा, ये यहाँ पे चार है और यहाँ पे ये एक है, तो ऐसे में जो है गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए हम इसको चार से मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस तरह से हाइड्रोजन की संख्या हो जाएगा आठ, क्योंकि एक घर में पूरे मल्टीप्लाई हो रहा है। हाइड्रोजन की, हाइड्रोजन की संख्या आठ, चार दूने का आठ, यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या चार हो गया, चार हो गया, लेकिन हाइड्रोजन की संख्या गड़बड़ा गया, यहाँ पे दो ही दे रखा है। तो ऐसे में क्या करते हैं, इस समूह में हम लोग आठ से चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे भी, सॉरी यहाँ पे दो पहले था तो आठ ना हो जाएगा, चलिए आठ हो गया, कोई दिक्कत नहीं, पूरा क्लियर हो गया। अब थोड़ा मिलाइए, फिर से दो बार मिला ट्राई कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए एफ ई की संख्या अब कितना, तीन, यहाँ पे भी एफ ई की संख्या तीन, हाइड्रोजन की संख्या कितना, तो कहेंगे सर हाइड्रोजन की संख्या आठ, तो हाइड्रोजन की संख्या इधर भी आठ अपन निकाल लिया। ऑक्सीजन की संख्या चार, इधर भी ऑक्सीजन की संख्या चार, तो कहाँ कहाँ मल्टीप्लाई किए इस वाले समूह में, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन, और इस वाले समूह में भी हमने मल्टीप्लाई किया चार से, तो यहाँ पे भी लिखेंगे चार। इस वाले समूह में हमने कहीं पे मल्टीप्लाई नहीं किया, इस वाले समूह में हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे चार। तो ये रासायनिक समीकरण जो है संतुलित हो गया होगा। बिल्कुल पांचों का पांच रासायनिक समीकरण आज की इस वीडियो में हम संतुलित कर दिए, एक एक अलग अलग करके समझाए। तो भाई वीडियो अच्छी तो जरूर लगा होगा, इसलिए वीडियो दबा के लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, और आप लोग के साथ कोई भी प्रॉब्लम समस्या जो भी हो रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मिलते हैं एक नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।